Hello everyone, welcome to my channel Akanksha tutorials. आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। सो गाइज, आज मैंने ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक क्रिएट किया है फॉर न्यूली ब्राइड या फिर किसी की वेडिंग वगैरह पे आप ट्राई कर सकते हैं। अगर होली में आपका मतलब पहली होली है तो आप इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं। बहुत सारे वेज में क्रिएट कर सकते हैं। बिल्कुल ब्राइडल टाइप का मेकअप लुक है जो नेक्स्ट डे भी अपने शादी के आप कर सकते हैं। साड़ी जो है गाइज़ मैंने अमेज़ोन से ली है, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर पूरा हॉल वीडियो आप देखना चाहते हैं, आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल Aakankshakumar को ज़रूर विजिट करिए, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो गाइस चलिए देखते हैं लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है। सबसे पहले आई मेकअप स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हम फेस को मैंने थोड़ा सा मॉइस्चराइज़ कर लिया है मॉइस्चराइज़र अप्लाई करके। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एज अ कंसीलर या फिर आई बेस यूज़ कर रही हूँ, आप कह सकते हैं NY Bae की कंसीलर स्टिक, और इसका जो शेड नेम है वो है golden N Y B F C S three. बहुत ही अच्छा आप कह सकते हैं कंसीलर है, आप कह सकते हैं कि स्टिकी फॉर्म में है। तो अच्छे से उसे हम यहाँ पे ब्लेंड कर लेंगे और उसके बाद हम कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करेंगे सेट करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने मेबलिन की Fit Me compact powder apply की है। नेक्स्ट आई शेडो यूज़ करेंगे। आई शेडो के लिए मैंने रिवॉल्यूशन का Eyeshadow palette लिया है और उसे ये जो फेस कलर है गाइज उसे लेकर हम क्रीज लाइन ड्रॉ करेंगे। रिवॉल्यूशन का ये Eyeshadow palette है, नेम है रिलोडेड मार्वेलस मैटर्स और बहुत ही अच्छा Eyeshadow palette है ये, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसमें से आपने देखा कि मैंने एक फेस कलर लिया है और उससे अपनी क्रीज लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे थोड़ा सा जो रेडिश टाइप का शेड है उसे लेंगे, क्योंकि आउटफिट हमारी थोड़ी सी मैरूनिश पिंकिश है। तो यहाँ पे मैंने रेडिश शेड लिया है, उससे बस we draw करूँगी आइज़ के कॉर्नर में। जी हाँ, जो आउटर कॉर्नर है वहाँ पे आपको we draw करना है कुछ इस तरह से, बस इतना ही करना है, बट थोड़ा सा हार्ड यानी डार्क करना है। तो इसे मैं रीअप्लाई करके डार्क करूँगी थोड़ा ज़्यादा, बट पहले मैं एक आप कह सकते हैं शेप दे दे रही हूँ। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे वी ड्रॉ कर लेंगे हम, दोनों ही आइज़ पे सेम ही इस तरह से वी ड्रॉ करेंगे और ये बहुत ही ईजिली ड्रॉ हो जाता है गाइस। जिस तरह से आपके आइज़ का शेप रहेगा उस अकॉर्डिंग ड्रॉ हो जाएगा। ये जो मेकअप लुक मैंने क्रिएट किया है आप अपने किसी भी मेकअप प्रोडक्ट से क्रिएट कर सकते हैं, जिस भी कलर का आउटफिट हो उसके साथ क्रिएट कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो इस तरह के ईजी मेकअप देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं गाइज़। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आउटर कॉर्नर को मैंने यहाँ पे आप कह सकते हैं शेप दे दिया है, वी शेप में हमने यहाँ पे आउटर कॉर्नर पे आई शेडो अप्लाई किया था। हल्का सा ब्लेंड भी कर लेंगे थोड़ा डार्क करने के लिए, तो आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट लाइट पिंक कलर जो बिल्कुल मेरी साड़ी से मैच करता है, आप मरूनिश पिंक कलर, उसे डैब डैब करके बाकी के एरिया में जहाँ पे हमने नहीं अप्लाई किया है पहले वाला आई शेडो, वहाँ पे यानी कि आप कह सकते हैं बीच में और इनर कॉर्नर में अप्लाई कर लेंगे ये वाला आई शेडो डैब डैब करके, और लास्ट में फिर इसे ब्लेंड करेंगे। तो गाइज़ ये जो मेकअप है ये बहुत ही इजी करना है और आप कह सकते हैं इसे आप साड़ी पे, लहंगे पे, सभी चीज़ों पे कर सकते हैं। हम लड़कियों को मेकअप करना जितना पसंद होता है उस अकॉर्डिंग ही मैं मेकअप लाती हूँ कि अगर आपको नहीं भी आता है तो आप आराम से ईजी मेकअप कर सकें। कोई भी ऐसी लड़की शायद ही होगी गाइज़ जिसे मेकअप करना पसंद ना हो। I hope मैं सच कह रही हूँ, आप लोगों को भी मेकअप करना बहुत पसंद आता है। तो ज़रूर इस मेकअप लुक को ट्राई करिएगा। अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे आप कह सकते हैं क्रीज एरिया के पास, ताकि जो आई शेडो है वो बिल्कुल ब्लेंडेबल लगे, ऐसा लगे कि हमने अच्छे से ब्लेंड किया है।
जल्दीबाजी में आई शेडो कभी भी अप्लाई मत करिए, इसे थोड़ा सा टाइम देना ही पड़ता है। नेक्स्ट यहाँ पे जो भी फॉल आउट वगैरह हुआ है उसे हम हटा लेंगे कुछ इस तरह से। नेक्स्ट मैं अपने फेस को अब यहाँ पे करूँगी, आप कह सकते हैं मॉइस्चराइज या फिर एज अ प्राइमर यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ हिमालय की natural glow rose face gel. बहुत ही अच्छी फेस जेल है, विंटर समर सॉरी समर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है गाइज, आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट एज अ फाउंडेशन मैंने यहाँ पे इस बार लिया है लॉरियल पेरिस की infallible pro matte foundation. Shade name है 107 फ्रेश बेज। बहुत ही अच्छा शेड है, मेरे लिए परफेक्ट है और ये विंटर्स के लिए बहुत अच्छा फाउंडेशन है मैं कहूँगी, क्योंकि अगर आपकी स्किन टाइप ऑयली है तो ये बिल्कुल भी आप कह सकते हैं कि बहता नहीं है, निकलता नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, ग्रीसी नहीं लगता, बहुत ही अच्छा लुक आता है। तो अच्छे से उसे हम कर लेंगे ब्लेंड यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर के साथ। आप नेकलाइन पे ज़रूर अपने फाउंडेशन अप्लाई करिएगा, वरना फेस और नेक का जो कलर है वो थोड़ा अलग हो जाता है। मैंने तो बार बार आपको बताया ही है गाइज। नेक्स्ट हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे फिर से वही कंसीलर एन वाई बे वाली, क्योंकि कंसीलर तो अप्लाई करना ही है अंडर एरिया पे, ब्रिज ऑफ the nose पे, और फिर जहाँ भी मुझे पिंपल्स वगैरह के मार्क्स वगैरह हैं वो भी मैं यहाँ पे हाइड कर लूँगी। वैसे मेरे मार्क्स काफ़ी कम हो गए हैं गाइस, बट फिर भी जो भी हैं मैं उसे यहाँ पे थोड़ा सा हाइड कर लूँगी, और नोज़ के आसपास भी यहाँ पे और फोरहेड पे। एंड नेक्स्ट हम ब्रश से इसे ब्लेंड कर लेंगे। आप चाहें तो ब्यूटी ब्लेंडर से भी कर सकते हैं, बट ब्रश से मुझे आसानी होती है तो मैं यहाँ पे ब्रश से कर रही हूँ। अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे जो भी कंसीलर हमने अप्लाई किया है। जितना अच्छे से आप मेकअप को ब्लेंड करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा आपका बेस तैयार होगा और मेकअप अच्छा लगेगा, और जितना अच्छा बेस होगा मेकअप आपका उतना फ्लॉलेस लगने वाला है। तो अच्छे से बेस पे ध्यान दीजिए, मेकअप को अच्छे से ब्लेंड कीजिए। तो आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर मैं कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई कर रही हूँ मेबलिन की फिटमी। जहाँ जहाँ कंसीलर अप्लाई किया है मेनली अंडर एरिया पे, वहाँ पे मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई कर लूँगी। नेक्स्ट गाइज मैं मेबलिन की ही फिट मी कॉम्पैक्ट ले रही हूँ, बट ये सेम कॉम्पैक्ट नहीं है, शेड दूसरा है। इसे मैं एज अ ब्राउन्जर यूज़ करती हूँ। तो इसमें जो शेड नेम है वो मैं आपको सन बेज है, जी हाँ। तो सन बेज शेड जो है गाइज उसे मैं एज अ ब्राउन्जर यूज़ करती हूँ। तो इसे मैंने फोरहेड पे और चीक बोन्स के नीचे में यहाँ पे और जॉ लाइन के पास थोड़ा सा अप्लाई कर लिया है, जिससे कि हमारे फेस को एक अच्छी शेप मिल जाए और बहुत ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक निकल के आए। नोज़ को भी थोड़ा सा कंट्रोल कर लूँगी ताकि जो मेरी नोज़ है वो शार्प लगे। नेक्स्ट अप्लाई करूँगी गाइस लाइनर, और लाइनर के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मेबलिन की कोलोसल बोल्ड लाइनर। ये लाइनर मेरी बहुत फेवरेट है, अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए गाइस। ये जो लाइनर है आपको इतनी अच्छी लगेगी, बहुत ही बोल्ड है, मतलब बिल्कुल डार्क है। अगर आपको डार्क लाइनर अप्लाई करना अच्छा लगता है तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पे मेबलिन मेबलिन की ही कोलोसल काजल यूज़ कर रही हूँ। इसके बारे में तो आप सब जानते होंगे, स्मज प्रूफ होता है, सभी लड़कियों ने एक ना एक बार इसे यूज़ ज़रूर किया होगा, तो मुझे ये भी बहुत अच्छी लगती है। तो हम पतला सा यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे गाइस, बिल्कुल मोटा काजल नहीं लगाएंगे क्योंकि हम इसी को स्मज करने वाले हैं आगे के पार्ट में, जी हाँ। नेक्स्ट ये जो रेड कलर या फिर आप कह सकते हैं कि मैरून कलर अप्लाई किया था उसे ही लेकर मैं थोड़ा सा स्मज करूँगी जो काजल मैंने अप्लाई किया है उसे।
जो भी आई शेडो आप अप्लाई करें उसमें से मिलता जुलता या आपकी आउटफिट से मिलता जुलता जो आई शेडो कलर है उसे अपने लोअर लैश लाइन पे ज़रूर अप्लाई करें। उससे जो लुक है वो और अच्छा लगता है, बैलेंस लगता है और आपका मेकअप लुक कंप्लीट फील होता है। नेक्स्ट हम अप्लाई करेंगे मस्कारा और मस्कारा के लिए मैंने यहाँ पे अगेन मेबलिन की कोलोसल वाटरप्रूफ मस्कारा लिया है और ये भी बहुत ही अच्छा मस्कारा है गाइस, बहुत अच्छा लगता है। अगर आप फॉल्सीज लगाना नहीं चाहते हैं तो आप इस मस्कारा को डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं। अगर अच्छे से लगाएंगे तो आई लैशेज आपकी बहुत बड़ी लगेगी। मैं यहाँ पे फॉल्सीज अप्लाई नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो कर सकते हैं, टोटली आपके ऊपर है। तो कुछ इस तरह से धीरे धीरे मस्कारा हम अप्लाई कर लेंगे थोड़ा सा अपर एंड लोअर लैशेज पे, तो आई मेकअप हमारा अप्रॉक्स कंप्लीट हो जाएगा गाइज। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा टाइम टेकिंग होते हैं ये सब स्टेप्स, बस लुक बहुत अच्छा आता है। नेक्स्ट हम अप्लाई करेंगे ब्लश और ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड था गाइस, तो आप देख सकते हैं ये मैंने क्या कर लिया है, बट इसे हम बाद में मैनेज करेंगे, पहले दूसरे साइड पे अप्लाई कर लेते हैं। तो ये जो पैलेट आपने अभी देखा वो है Swiss beauty का प्रो ब्लश एंड हाईलाइटर। इसमें ब्लश, ब्लश और हाईलाइटर दोनों ही मिलते हैं। अब जो हमने ज़्यादा अप्लाई किया है उसे ब्रश से और ब्यूटी ब्लेंडर से यहाँ पे मैनेज करेंगे। नेक्स्ट पिंक कलर का हाइलाइटर यूज़ करेंगे यहाँ पे और उसी पैलेट में ये हाइलाइटर भी है, आप देख सकते हैं। ये हाइलाइटर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, पिंकिश शेड में है, ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, चीक बोन्स पे अप्लाई करेंगे, क्यूपिड बो पे अप्लाई करेंगे और थोड़ा सा फोरहेड पे, कुछ इस तरह से। जो भी आपके हायर पॉइंट्स होते हैं जहाँ लाइट आपके फेस पे पड़ने वाली है वहाँ पे ज़रूर हाइलाइटर अप्लाई करें, उससे जो मेकअप है वो बहुत ब्यूटीफुल लगता है। तो अच्छे से यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे। नेक्स्ट हम ब्राउन कलर का शेड लेंगे, कोई भी ब्राउन आपके आईब्रोज से मैच करता हुआ, क्योंकि मैंने यहाँ पे आईब्रोज़ को फिल नहीं किया था तो यहाँ पे मैं आईब्रोज़ को अपने फिल कर लूँगी। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से बहुत ही अच्छे से ये फिल कर लेता है। और आई शेडो अगर आप हल्के हाथों से लगाते हैं तो आपके आईब्रोज़ बिल्कुल भी आर्टिफिशियल भी नहीं लगेंगे, बिल्कुल ओरिजिनल लगेंगे और मेकअप आपका बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट लगेगा। तो कुछ इस तरह से। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट और एक हाईलाइटिंग और ब्लशर मिक्सर शेड है, मिक्स है उसमें हाईलाइट और ब्लश, उसे लेंगे और आईज़ के इनर कॉर्नर पे अप्लाई करेंगे गाइस, ताकि हमारी आईज़ थोड़ी ओपन और अच्छी लगे, ड्रामेटिक लगे। Next bridge of the nose पे तो हमने अप्लाई कर ही लिया है, फोरहेड पे भी कर लिया है, बट हाँ यहाँ ब्रोबोन पे हम करेंगे, जी हाँ, क्योंकि ये जो शेड है बहुत अच्छा लगता है पिंकिश टाइप का ब्रोबोन पे, और क्यूपिड बो पे भी कर लेंगे। ये मैंने इयरिंग्स वगैरह पहन ली है गाइज, आप देख सकते हैं, बिंदी लगा ली है और ये मैंने बैंगल्स भी पहन लिए हैं। तो बस इतना सा हमने, मैंने मतलब सारी एक्सेसरीज़ पहन ली है। अब लास्ट में अप्लाई करेंगे लिपस्टिक, और लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मेबलिन की सेंसेशनल लिक्विड मैट लिपस्टिक है और शेड नेम है रेड सेरेंडे करके, जी हाँ। तो मैं इसका जो नाम है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वैसे आप लोगों से बहुत बार ये लिपस्टिक शेयर की है तो आप लोग को तो आइडिया हो ही गया होगा कि ये कौन सी लिपस्टिक है। तो बस गाइज यहाँ पे हमारा मेकअप लुक कंप्लीट होता है। मेकअप को फिक्स करेंगे मेकअप फिक्सर से, और वो है ब्लू हेवन का लॉन्ग लास्टिंग मेकअप फिक्सर। तो बस लुक मेरा हो गया है कंप्लीट। ये है ब्यूटीफुल सा लुक। I hope guys आपको ये लुक पसंद आ रहा होगा।
Hold me close till I get up.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
So guys अगर ये लुक अच्छा लगा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और आप चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। लुक को ज़रूर ट्राई करिएगा।